जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 7 मई और 8 मई 2022 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे और इन योगों का प्रभाव, इन ग्रहों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। सात मई का जो दिन है ये शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है। इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट तक। उसके बाद पुष्य नक्षत्र लग जाएगा, जो सभी सत्ताईस नक्षत्रों में सर्वश्रेष्ठ नक्षत्र माना जाता है। इस दिन शूल नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में है, सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी है और अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। आठ मई का दिन ये सप्तमी तिथि है शुक्ल पक्ष की, बैसाख मास की सप्तमी तिथि, यानी कि ये गंगा सप्तमी के नाम से जानी जाती है। पुष्य नक्षत्र है इस दिन, गण नाम का योग है। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में, सूर्य मेष राशि में। इसके अलावा इस दिन दो और भी उत्तम योग हैं। जब भी रविवार के दिन पुष्य नक्षत्र होता है तो रवि पुष्य योग का निर्माण होता है। जो पुष्य योग है वो दो योग सब सर्वश्रेष्ठ माने जाते हैं, एक तो रवि पुष्य योग और एक गुरु पुष्य योग। साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है जो पूरा दिन रहेगा। और अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा दोनों ही दिन कर्क राशि में विराजित हैं। इसके अलावा योग बहुत अच्छे बने हुए हैं, तो इन योगों का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब जानते हैं विस्तार से। पहले हम बात करेंगे सात मई के बारे में कि सात मई का जो दिन है वो सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होगा। तो ये जो दिन है मौज मस्ती करने का है, मनपसंद काम करने का दिन है। आपके बारहवें भाव में चंद्रमा है, जो विदेश से जुड़ा हुआ भाव भी होता है। कर्क राशि में चंद्रमा जो कि जो चंद्र की खुद की राशि है। एक तो जिन लोगों का पैसा अभी तक नहीं आया है उनका पैसा आप वा, उनको वापस मिल सकता है। और आप अगर किसी चीज़ की वजह से किसी आ, कोई परेशानी में थे या काफ़ी ज़्यादा आपको टेंशन थी तो कहीं ना कहीं आपको मानसिक शांति भी मिलती हुई दिखाई देगी।
आपका ज्ञान लोगों को अट्रैक्ट करेगा। आपका जो हँसी मजाक, हास परिहास का जो व्यवहार है वो आपके चारों ओर लोगों को प्रभावित करेगा। आज आपसे कोई मदद भी मांग सकता है, तो अगर आप कर सकते हैं तो बिल्कुल करें और साथ में आपका प्रिय आज आपसे किसी वादे की मांग भी कर सकता है, लेकिन ऐसा वादा ना करें जिसे आप पूरा ना कर सकें। स्टूडेंट्स की अगर बात करें तो आज उनका जो मन है वो पढ़ाई से भटक सकता है, उनको ध्यान देना होगा, वरना उसकी वजह से उनका काफी समय बर्बाद हो सकता है। परिवार में किसी सदस्य के साथ थोड़ी सी विवादित स्थिति हो सकती है, तो वहां आपको खुद को शांत रखते हुए अपने काम करने होंगे। किसी दोस्त से मिलना होगा और वहां आपको थोड़ी सहन शक्ति दिखानी होगी। आर्थिक तौर पर ये दिन अच्छा है। कुछ इस राशि के लोगों को किसी समूह में शिरकत करने का मौका मिलेगा और खर्चे का योग भी है। साथ में विदेश से लाभ के योग भी बन रहे हैं। किसी भी तरह से आप विदेशी कंपनी से जुड़े हैं, विदेश से किसी तरह का कामकाज करते हैं तो वहां से अच्छे लाभ के योग बन रहे हैं। आज आप दूसरों पर खर्च करना बंद करें। अगर आप कहीं इस तरह का खर्चा करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको वो बंद करना होगा और अपने परिवार के सदस्यों का अपने जीवन में विशेष महत्व देने के लिए भी तैयार रहना है। दिन जो है वो काफी अच्छा बना हुआ है, लेकिन छोटी-छोटी कुछ ऐसी चीजें हो सकती हैं जो आपको थोड़ा परेशान कर सकती हैं। ये 7 मई का जो दिन है आपके दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा है। आज जो अविवाहित जातक हैं उनके लिए शादी के प्रस्ताव आ सकते हैं। शुभ कार्य आज हो सकते हैं। शुभ कार्य करने के लिए अच्छा है। जब भी पुष्य नक्षत्र हो तो उसमें आप किसी भी तरह की खरीदारी कर सकते हैं, मांगलिक कार्य कर सकते हैं, शुभ कार्य जिनको आप समझते हैं वो आप कर सकते हैं। तो ये जो दिन है ये उन सभी चीज़ों के लिए दोनों ही दिन बहुत ही उत्तम रहने वाले हैं। आप अपने दिन को बेहतर बनाने के लिए कुछ अच्छी चीज़ें सोचेंगे, अपने साथी के साथ वक्त बिताएंगे जिससे आपको काफ़ी बेहतर महसूस होगा। और सुबह को साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर के एक बजे तक का जो समय है वो बेहद अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर आप अपनी योजनाओं को समय से पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो किसी की अगर आपको मदद चाहिए तो वो मदद आप मांग सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर आप उनकी भी मदद कर सकते हैं। हिचके नहीं, क्योंकि इसमें फ़ायदा आपका है, इससे आपको लाभ ही होगा। तो समय आने पर आप भी उस व्यक्ति की मदद कर सकते हैं। किसी भी अगर पेपर पर आप साइन करने जा रहे हैं तो होशियार रहें, पहले से सारी चीज़ों को पढ़ लें तो अच्छा रहेगा। और अगर कहीं निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो किसी सलाहकार की सलाह लेना आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आप बिना किसी की सुने अपनी बातें किसी पर थोपते हैं तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। अपनी भावनाएं, अपनी बातें किसी के ऊपर ना थोपें, इस चीज़ का ध्यान रखें, वरना आप खुद ही किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। अब बात करेंगे 8 मई के बारे में। तो 8 मई का जो दिन है ये गंगा सप्तमी का दिन है, जिस दिन माँ गंगा का अवतरण पृथ्वी पर हुआ था। तो इस दिन आप सुबह की शुरुआत अपने स्नान के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर करें, उससे आप स्नान करें, क्योंकि इस दिन गंगा जल का बहुत अधिक महत्व होता है। कुछ उपाय भी होते हैं जो गंगा जल से किए जाते हैं। आप अपने पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव कर सकते हैं, इससे आपके घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो सभी दूर हो जाएगी। रवि पुष्य योग बना हुआ है तो पूरा दिन खरीदारी करने के लिए अच्छा है। किसी भी चीज़ की खरीदारी आप करना चाहते हैं, आप ज्वेलरी खरीदना चाहते हैं, आप कुछ शुभ कार्यों के लिए खरीदारी करना है, तो उन सभी चीज़ों के लिए ये जो दिन है ये बहुत अच्छा है। आपकी लोकप्रियता अपने चरम पर होगी और आप बहुत दूसरों पर अधिक प्रभाव डालेंगे। यदि आप ये जो ये दिन है जो छुट्टी का दिन है, लेकिन ये दिन दुकानदारों के लिए और साथ में व्यापारियों के लिए बहुत अधिक अनुकूल है। आपको अपने क्षेत्र में प्रगति देखने को मिलेंगी। आज आप अपने जो आपके कॉम्पिटिटर हैं उनसे आगे निकल पाएंगे और आपके दुश्मन या आपके कॉम्पिटिटर आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। पारिवारिक जीवन बहुत ही ज़्यादा शांतिपूर्ण तरीके से रहेगा, खुशहाल रहेगा, खुशियां रहेंगी परिवार में। जीवन साथी और बच्चों के साथ स्नेह से आपका दिन बीतेगा। आप एक दूसरे के काफ़ी सपोर्टिव भी रहेंगे। परिवार में कुछ शुभ समारोह भी हो सकते हैं। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें, कुछ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं, जैसे सिर दर्द हुआ या आंखों संबंधी कोई भी परेशानी हो सकती है, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। अगर सेहत थोड़ी सी भी ढीली लगती है तो समय पर आप चिकित्सक से परामर्श जरूर लें। प्रेम संबंध ठीक ठाक हैं और आपके बच्चे अगर हायर एजुकेशन से जुड़े हैं और आपकी जो शिक्षा कंप्लीट होने वाली है तो उनके लिए नई नौकरी का योग बना हुआ है, अपने करियर की शुरुआत का योग है जो जीवन में खुशियां लेकर आएगा। प्रेम और विवाह के रिश्तों में मधुरता लाने के लिए भी ये बहुत अच्छा दिन है और आपकी माता काफी सपोर्टिव रहेंगी इन दोनों ही दिनों में। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।